अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to my channel. आज हम आपके लिए लेकर आए हैं Bread omlette की रेसिपी, जो कि बहुत ही आसान है और बहुत ही जल्दी बन कर के तैयार हो जाती है। और हम लोग ज़्यादातर इसे breakfast में खाते हैं। तो आइए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं, देखते हैं किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। तो यहाँ पे मैंने चार स्लाइसेस लिया है Bread के, दो अंडे लिए हैं, एक मीडियम साइज़ का टमाटर लिया, इसे फाइनली चॉप कर लिया, एक मीडियम साइज़ की प्याज ली है, इसे भी फाइनली चॉप कर लिया है, तीन से चार हरी मिर्च, धनिया की पत्ती लिया है, हाफ़ टी स्पून ज़ीरा पाउडर लिया है, वन tbsp salt लिया है, लेकिन हम ऐड करेंगे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पे हमने जो दो अंडे लिए हैं उसे अब हम यहाँ पे लेंगे, इसमें ऐड करेंगे ज़ीरा पाउडर, हरी मिर्ची जो कटी हुई है उसे ऐड करेंगे, धनिया की पत्ती ऐड करेंगे। हम धनिया की पत्ती यहाँ पूरी नहीं ऐड कर रहे हैं क्योंकि हमें ज़्यादा लग रही है, तो इसलिए हम कुछ बचा लेंगे। प्याज ऐड करेंगे, टमाटर ऐड करेंगे, नमक ऐड करेंगे। यहाँ पे हम हाफ़ टी स्पून नमक ऐड कर रहे हैं, हम यहाँ अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कर रहे हैं, तो इसलिए हमने हाफ़ ही टी स्पून लिया है। अब हमें इसे बीट कर लेना है, हमें इसे अच्छे से बीट कर लेना है ताकि जितनी भी हमने वेजिटेबल्स लिए हैं, प्याज है, सब है, अच्छे से मिक्स हो जाए और प्याज़ें बिल्कुल अलग अलग सी हो जानी चाहिए इसमें। तो देखिए ये अच्छे से बीट हो चुका है। अब हम इसे कुक करेंगे। तो यहाँ हमने एक पैन लिया है, उसमें Oil को हीट कर लिया है मीडियम फ्लेम पे, और हम इस तरह से अंडे को डालेंगे आ, कि इसमें जो है Bread की स्लाइस जो है दो आसानी से एडजस्ट हो जाए। हमें कुछ सेकंड्स के लिए इसे ऐसे ही कुक कर लेना है। अब हम इसके ऊपर स्प्रिंकल करेंगे। हमने यहाँ पे chaat masala और काला नमक को मिक्स कर लिया है, ऊपर से उसे स्प्रिंकल कर रहे हैं। इसके बाद हम Bread की स्लाइस लेंगे और इस तरह से हम लगा देंगे और इसे हल्के हल्के से प्रेस कर लेंगे। अब हम यहाँ पे साइड से Oil ले करके इस पर अप्लाई करेंगे। इसे अच्छे से अप्लाई कर लेना है हमें। और आप किसी भी Oil का यूज़ कर सकते हैं, बटर का भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने ऑलिव Oil का यूज़ किया है और हमें अभी यहाँ पे बीच से कट कर लेना है। ऑमलेट इससे अलग हो जाएगा। तो इसकी स्लाइस को टर्न करेंगे। अब दूसरी वाली स्लाइस को लेकर इसके ऊपर रखेंगे और इस तरह से इसे प्रेस करेंगे। और हमें इसको स्लो फ्लेम पे ही कुक करना है। ये अच्छी तरह से हो जाना चाहिए क्योंकि हमने यहाँ पे प्याज टमाटर सब कच्चे ही लिए हैं, तो इसे अच्छे से होना चाहिए। तो हमें स्लो फ्लेम पे ही इसे कुक करना है। ये बहुत ही अच्छा breakfast बन करके रेडी होता है, बहुत ही जल्दी झटपट, बिल्कुल टाइम नहीं लगता इसे बनाने में। तो इस तरह से हम इसके साइड साइड्स में Oil अप्लाई करेंगे। उसके बाद इसके साइड को आप चेंज करेंगे। तो आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा और क्रिस्पी देखने में लग रहा है।
तो हमें इसी तरह से इसे कुक कर लेना है दूसरे साइड को भी। और अब आप देख सकते हैं ये Bread omlette बन करके रेडी है। आइए इसे अब सर्व कर लेते हैं। तो मेरी इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई करिएगा और अगर मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you.